मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने विभेन गैर सरकारी क्षेत्र की समितियों में सदस्य अध्यक्ष और सदस्यों के मनोनयन की प्रक्रिया शुरू कर दी है इसी के अंतरगत मुख्यमंत्री ने चित्तोरगड की पूर विधायक सुरेंदर सिंग जाडावत को DMFT के जिले की गर्मिंग काउंसलिंग का ट्रस्टी नियुक्त किया है सुचना के बाद चित्तोरगड में कॉंगर्स कारिकरताओं में हर्श की लहर दोड़ गई और उन्होंने मुख्यमंत्री अशुक गहलोत का आभार व्यक्ते हुक करते हुए कहा कि चित्तोरगड के विकास में पूर विधायक सुरेंदर सिंग जाडावत का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहा है वहीं पूर विधायक सुरेंदर सिंग जाडावत ने मुख्यमंत्री अशुक गहलोत और सहकारिता मंत्री उदैलाल आंजना के प्रती अपना आभार व्यक्त किया कि इस्टिक मेंगर्ण पंट्रस्ट ये काफी समय से जित्तौर के अंदर बनने के फिक्यादीन था बोगसाय से बूड़े विए सभी लोगों के नाम हमारे मानी मंत्री से करिद अमतु देहीं आना साण से भी कहाँ कि इस पर जल्दी बनाया जाना चीए कि पौरण के जो विकास के डार्य हुप्रे कराने के लिए इस ट्रश्च का जज़ित में जरूए है मैं मुट्वन्धिमादे अशु गलो साब को बहुत अवार्यक्त करूंगा कि इसके अंदर चित्वाड के खनन व्यवसाय से जिसमें सभी वर्गों को उन्हें आज यहां समय किया है